सर सुप्रेम कोट ने समलेंगिकता को अपराद बताया है अगर दो व्यक्ति साथ रह रहे हैं दो व्यक्तियों की सहमती है अगर दो व्यक्ति सहमती के साथ कोई कारे कर रहे हैं तो वह अपराद कैसे हो सकता है आप क्या सूछते हैं जबार में नहीं मैं यह इदे बालिक वेक्तीं हैं और जिस तरीके का पिछले संचार मात्धाम हैं और सब जगे लोगों को आगे बढ़ने का मुँखा मिला है और जो सम्मद्न बनते हैं और आप शीयमतिक से या और आप शीयमतिक के बना था तो मैं इसको सर धारा 317 में जो भी आपक्रतिक संबंध हैं वो उस दायरे में आ जाते हैं जैसे मैंने पहले भी कहा है कि मानव जीवनें की दीवान है किसी भी सेक्स है देखेंगे पशुपक्षियों को भी देखेंगे कीच पतंगों को भी देखेंगे एक स्वाभाविक मन से निकलने वाली किरिया है जो इस तरीके के सम्मन्दों का आधार बनती है तो जब हम यह देखते हैं कि जब लोगों की उस चीज की इक्षा प्रवल होती है और उसे वि तो इन संब्दों को 377 में अपराध माना गया है लेकिन ये जबरदस्ती बनाए जाते हैं तो जबरदस्ती बनाए गए कोई भी संबंद कहीं पर भी हो वह हमेशा अपराध की स्रेणी में ही आएंगे लेकिन जहां जबरदस्ती नहीं है बालिक है और सेमती है तो ऐसी स्थिती में फिर हम उन्हें और वो समाज को अपने संबंदों से परिशान भी नहीं कर रहे हैं यहांगि, सामाजी वीवस्ता के अनूप नहीं है तो उन पर दूसरी भी開वारी कि जा सकती हैs लेकिन जो अधिकार मांग रहे है। ثज मुझे मूझे लगता कि वर्टवान में हमारी विकास के क्रम में हम जा रहे हैं तो उनकी बात भी गलत नहीं है तो फिर आपके हिसाब से आपको क्या लगता है धारा 377 का प्रावधान भारती देंड सहिता में होना चाहिए या फिर नहीं नहीं 377 का प्रावधान तो हमेशा रहेगा और होना भी चाहिए तो वह जैसे आप देखें बच्चों के साथ कई लोग यहां संबना लेते हैं कई बार जारवनों के साथ बना लेते हैं या कई बार इस तरीके के जवदस्ती संबनाते हैं जिनको हम अपरात की सेनी में ही रख जायते हैं वह दोनों परक्स इस बात से सेमत हैं कि हमें साथ रहने के लिए हम लोगों ने तै कर लिया है और हम इन इन सर्तों पर आपच में साथ रहेंगे तो जहां एक से दो वेक्ति होते हैं उनके बीच में अंडर स्टेंडिंग का कोई ना कोई कारण जरूर होता है तो समलेंगिक्ता को किस तरह से रूका जा सकता है नहीं समलेंगिक्ता को जैसे भी भारत वर्ष में समलेंगिक्ता बड़ी तेजी के साथ बढ़ रही यूरोप के देशों में उस तेजी के साथ नहीं बढ़ रही जितनी यहां बढ़ रही है उसका कारण है कि जब भी हम बातकार की सेंडी में ले गए जबकि ये तो एक सौभावी पिक्रिया है कि कोई ना कोई तो पहल करेगा अब उस पहल को भी हम उसको इतने बड़े अपरायत के रूप में ले जाएं तो उससे एक मांसिक दवाओ योवापीडी के उपर पढ़ रहा है दूसरा आज योवाप सबसे बड़ा परिवतन कि जब साधी करने की उमर होती तब हम पढ़ाई की बात करते हैं और जब हमें सन्यास लेनी की बात होती है तो आज हम साधी की बात कर रहे हैं तो यहां पर 35 साल के बाद साधीयों का चलन पढ़े लिखे लोगों के बीच में बहुत तेजी के साथ ह हो रहा है जब तक हो सोचते हैं कि हमारा केरियर नहीं बन जाएगा हम साधी नहीं करेंगे जबकि यह स्वाभाविक प्रिक्रिया उनकी 16-18 साल की उमर से सारी परिवतन शुरू होते हैं उसके बाद से इनकी स्वाभाविक इक्षा होती है तो कोई भी आदमी कितने साल तक कैस से इन सारी इक्षाओं को रोक सकता है फिर विपरीत लिंगी को लेके जो कानून बने हुए भारत में खास तोर से महलाओं को लेके तो वह युवाओं को बहुत ज्यादा आपस में परिशान कर रहे हैं